Hello my beautiful souls, welcome to my YouTube channel guys, tarot with Shivi triple A. Dear, अगर आप मेरे चैनल पर आए तो रिक्वेस्ट करूँगी कि सब्सक्राइब करें इस चैनल को। गाइस एक जनरल कलेक्टिव और टाइमलेस रीडिंग है, आपसे जितना रेजोनेट करे उतना ही रखिएगा। एंड ये reading married, unmarried, male, female सभी जोडियक साइंस के लिए भी। ओके सो डियर, स्टार्ट करते हैं आपकी रीडिंग को देखने की कोशिश करते हैं कि इस वक्त में आपके पार्टनर की करंट एनर्जीज आपको लेकर क्या है, स्पेशली हरिहर आपको क्या गाइड करना चाहते हैं, आपके लिए गाइडेंस क्या आ रही है, आपको क्या करना है, ठीक है। इस चीज़ पर भी हमारा ज़्यादा फोकस रहता है। So let's start your reading. क्या निकल कर आता है, क्या आप लोगों को जानने की ज़रूरत है और आपके पर्सन की एनर्जीज में क्या चल रहा है, ठीक है। फोकस कीजिए गाइज अपने पर्सन की एनर्जीज पे, देखते हैं हम क्या निकल कर आता है। ये पर्सन पहला मैसेज यहाँ पर ये दे रहे हैं कि ये आपसे कहने की कोशिश करें कि जितना सोचा था इस पर्सन ने उससे ज़्यादा आप इस पर्सन के दिल में बसे हुए हो, ठीक है। जितना ये पर्सन ने सोचा था आपको लेकर उससे कहीं ज़्यादा आप इस पर्सन के दिल में बसे हुए हो। दूसरा मैसेज यहाँ पर ये पर्सन ये देने की कोशिश कर रहे हैं कि ये बहुत ज़्यादा आपको भूलने की कोशिश करते हैं, बहुत कोशिश करते हैं कि आपकी याद इस पर्सन को ना आए। बहुत बार इस पर्सन ने चीज़ें भी ट्राई की हैं आपको भुलाने की, बट ये पर्सन कह रहे हैं कि हम नाकामयाब हुए हैं। ओके, भुलाना इतना आसान नहीं हुआ है इस पर्सन के लिए। यहाँ पर ये मैसेज ऐसा भी देने की कोशिश कर रहे हैं कि इस पर्सन ने आपको रिप्लेस करने की भी कोशिश की है किसी और के साथ, ठीक है। आ, इतनी मेहनत ये क्यों कर रहे थे I don't know, but इस पर्सन ने आपको रिप्लेस करने की भी कोशिश की है और ये पर्सन कह रहे हैं कि उस उस चीज़ में भी ये पर्सन नाकाम नाकामयाब हो गए, ठीक है। वहाँ पर भी जैसे ये पर्सन आपको आ, किसी और के साथ रिप्लेस नहीं कर पाए। एक्चुअली हम कहते हैं कि मूव ऑन का असली मतलब आ, जब हम कह देते हैं, लोग ये निकालते हैं कि जब उस इंसान की जगह कोई और ले ले तो हम कहते हैं कि वो वाला इंसान मूव ऑन हो गया है, ठीक है। तो आपके पर्सन ये कह रहे हैं कि आ, कोई वो जगह है फ़िलहाल अभी नहीं ले पाया है, ठीक है। तो वहाँ पर भी आपके पर्सन के फेलियर हाथ लगा है।
यहाँ पर पर्सन ये कहने की भी कोशिश कर रहे हैं कि एक आपके ही मामले में इस पर्सन की चीज़ें नहीं चल पाई, ठीक है। आ, मतलब एक जो कुछ लोग होते हैं ना जो ये कहते हैं कि मैं तो डेस्टिनी को भी कंट्रोल कर सकता हूँ, बड़ी अकड़ में, मैं तो डेस्टिनी को भी कंट्रोल कर सकता हूँ या कर सकती हूँ। तो यहाँ पर वही एनर्जी निकल कर आ रही है। जो भी लोग गाइडेड जर्नी का पार्ट है उनके लिए तो बड़ा मुश्किल है, उन्हें ये नहीं समझ आता डेस्टिनी है क्या, जा कहाँ रहे हैं, ठीक है। डेस्टिनी कंट्रोल करना तो बहुत दूर की बात है। ओके, चीज़ें उनके अकॉर्डिंग देखिए कैसे फ्लेम जा रही है ऊपर, चीज़ें उनके अकॉर्डिंग ही नहीं होती हैं। तो यहाँ पर ना इस पर्सन की एनर्जी भी ये निकल कर आ रही है कि इनको भी ये था कि मैं डेस्टिनी को कंट्रोल कर सकता हूँ, मैं चीज़ों को बदल सकता हूँ, मैं हवाओं का रुख मोड़ सकता हूँ, ठीक है। पर ये पर्सन कह रही है कि तुम्हारे केस में ना मैंने जैसे मतलब, अ, पत्ता नहीं हिला पाया एक, ठीक है, मतलब आप समझ गए होंगे कि हाँ इस तरीके की, आप मतलब इसको इस तरीके से कह सकते हैं कि बहुत कोशिश करने के बाद भी जैसे तुम्हारे केस में मेरे, अ, मेरे मतलब मेरे हाथ में कुछ रहता ही नहीं या फिर मेरी चलती ही नहीं है, कुछ ऐसा मैसेज यहाँ पर निकल कर आया। मतलब ये सिंपली उन लोगों के लिए मैसेज है गाइस जो, अ, डिवाइनली गाइडेड हैं और उनको गाइड करते हैं यूनिवर्स की किस तरीके से आगे बढ़ना है। तो जब तक आप सरेंडर नहीं करते हो, आप कहीं ना कहीं यूनिवर्स के द्वारा गाइडेड होते हो, तो आपको समझ में नहीं आता है, आप कुछ उल्टे सीधे एक्शंस भी लेते हो टाइम टाइम पे और बड़े, अ, परेशान भी होते हो। तो यहाँ पर जो मैसेज आ रहा है ना वो गाइडेड लोगों के लिए आ रहा है, जिनकी जर्नी ऐसी गाइडेड रही है कि उन्हें खुद ही नहीं पता रहता है कि वो कब कौन सी जगह पर पहुँच जाएंगे। कभी वो कहीं होते हैं, कभी वो कहीं होते हैं, कभी उनकी लाइफ में कोई आ रहा होता है, कभी कोई जा रहा होता है। तो इस पर्सन की भी एनर्जी ये है कि मतलब डेस्टिनी को कंट्रोल करना चाहते थे, लेकिन आपके केस में जब से आपसे जुड़े हैं, जैसे यहाँ पर ये कहने की कोशिश करें कि जब से आपने इस पर्सन की ज़िंदगी में कदम रखे हैं, इस पर्सन की मर्जी का होना बंद हो गया, ठीक है, ऐसा यहाँ पर मैसेज है। इस पर्सन के अंदर ना एक कंपटीशन है गाइस, और ये कंपटीशन लोगों के साथ करते हैं। जैसे क्या होता है ना, जैसे मान लीजिए बहुत अच्छी चीज़ बताती हूँ मैं, आ, क्या होता है ना, जब आप मतलब मान लीजिए आप दस फ्रेंड्स हैं, ठीक है, एक एग्जाम्पल है ये, जिस तरीके से पर्सन बोलने की कोशिश कर रहे हैं, ये दस, दस, दस फ्रेंड्स हैं, दस फ्रेंड्स में आपके जो पर्सन हैं उनमें से आठ फ्रेंड्स जो हैं उनकी शादी अरेंज मैरिज हुई है, ठीक है।
तो आपके जो पर्सन है ना, इनको भी ऐसा लगेगा कि यार मेरे फ्रेंड्स कितने खुश हैं, यार उनकी आठों की अरेंज मैरिज हुई है, या मेरा भी मन है कि मैं अरेंज मैरिज करूँ, ठीक है। ये इस तरीके की एनर्जी निकल कर आ रही, ठीक है। और वहीं पर 10 फ्रेंड्स हैं, 10 फ्रेंड्स में आठ परसेंट, आठ, आठ फ्रेंड्स ने लव मैरिज की है और 8 फ्रेंड्स जो हैं बड़े खुश हैं अपनी ज़िंदगी में। तो इस पर्सन का भी मन होगा कि ओ माय गॉड ये लोग बड़े खुश हैं तो मैं भी लव मैरिज करूं। तो मैं यहाँ पर बेसिकली जो बताने की कोशिश करी वो ये कि अपना कंपटीशन दूसरों से करना या समझना और उन, उनसे ये जज करना कि अगर उन वो खुश हैं तो ऐसे में शायद मैं भी खुश हूँगा, और आजकल पूरी दुनिया यही करती है, ठीक है। तो मुझे लगता है स्टार्टिंग में ना जब आप इस कनेक्शन में आए तो इस पर्सन को लगा कि you know marriage आपके संग बहुत ज़बरदस्त है, आपके साथ करनी चाहिए, सब कुछ बहुत अच्छा है, मतलब आ, क्योंकि बहुत ज़्यादा इस पर्सन को ऐसा लगता था कि लव मैरिज सब बहुत अच्छी होती है, ठीक है। लेकिन बाद में बाद में इस पर्सन को रियलाइज़ हुआ कि नहीं, अरेंज मैरिज बहुत अच्छी होती है। तो यहाँ पर क्या है ना कि सब लोग अपने दिमाग का इस्तेमाल करते हैं और फिर ये देखते हैं कि आसपास में सबसे अच्छा माहौल किस चीज़ से बनता है, बहुत ज़्यादा रिस्पेक्ट किस चीज़ में मिलती है, बहुत ज़्यादा कंफर्टेबल लाइफ किस में रहती है। उस वक्त जब इंसान की बारी आती है कनेक्शन को आगे ले जाने की, तो वो इस तरीके से भी चीज़ों को देखने लगता है और फिर वो अपने प्रोमिसेस को भी ब्रेक कर देता है, क्योंकि उस वक्त उसे देखना है कि अरे ऐसे नहीं, ऐसे किसी चीज़ में कमी ना हो जाए, ठीक है। तो ये इस पर्सन की एनर्जी में रहा है, स्कॉर्पियो की एनर्जी, आपका पार्टनर स्कॉर्पियो हो सकता है। तो यहाँ पर मेरे को मैसेज मिल रहा है कि आपके जो पर्सन है इन्होंने भी उसी तरीके से कंपटीशन करने की कोशिश की है, ना कि आपके साथ, किसी और के साथ, ठीक है। मतलब कि यहाँ पर हमने जो एग्जाम्पल लिया फ्रेंड्स वाला, कि इनको लगा कि यार आपको रिप्लेस किया सकता है, सब खुश रह लेते हैं, ठीक है। और स्पेशली अगर ये मेल हैं तो बहुत ज़्यादा पॉसिबिलिटी है, क्योंकि मेल्स में ये ज़्यादा होता है कि वो बहुत ईजिली you know उनको लगता है कि हो जाएगा सब, ठीक है। तो अगेन मैं एक चीज़ बोलूँगी कि ये डिपेंड करता है कि यूनिवर्स ने आपको किस तरह की जर्नी में डाला है या फिर यूनिवर्स आपसे क्या चाहते हैं। अगर यूनिवर्स ने आपको कार्मिक की तरफ भेजा है तो फिर आप चाहे मेल हो चाहे फीमेल हो, चाहे आप कितने ही बड़े घर के रिच इंसान हो, ठीक है, इतनी बड़ी जॉब में हो, कितने बड़े बिजनेस में हो, परमात्मा से बढ़ के थोड़ी हो जाओगे, ठीक है, वो विधाता है। सो यहाँ पर वो भी एनर्जी मौजूद है, ठीक है ना। यहाँ पर बहुत सुंदर बटरफ्लाई नजर आ रही है। देखिए आपका पर्सन आप में बदलाव महसूस कर रहा है, ठीक है। यूनिवर्स का मोटिव ही ये है कि वो आपको बदलाव में देखे। अब यहाँ पर देखिए बटरफ्लाई तो निकल कर आई है, बदलाव की बात भी होती है, ट्रांसफॉर्मेशन की बात होती है, फिर भी लोग कई बार कमेंट सेक्शन में आते हैं तो उनका फोकस होता है कि उनका रिजल्ट क्या होने वाला है। और मैंने फिर से नहीं, मैंने थाउजेंड टाइम्स रिपीट किया है कि सबसे पहले आप में परिवर्तन होगा, आपके ट्रिगर सरफेस आएंगे, आपको यूनिवर्स चेंज कर रहा है, आपका बेस्ट वर्जन लेकर आ रहा है, आपकी हीलिंग कर रहा है। जो जन्म जन्मांतर से ऐसे ही पड़ी हुई है, जो जन्म जन्मांतर के घाव आपके ऐसे ही हैं, उनको हील किया जा रहा है। उनके लिए सबसे पहले वो चीज़ें जो आपको हर्ट करती हैं, जो जिन चीज़ों के ट्रिगर्स आपके अंदर हैं, सबसे पहले वो चीज़ें ट्रिगर होती हैं किसी के द्वारा, सरफेस आती हैं, उन पर पर्जिंग होती है, आप बहुत रोते हो, आपको बहुत पीड़ा होती है, धीरे धीरे करके वो चीज़ रिलीज़ होती है। ये हीलिंग का प्रोसेस है जब यूनिवर्स करता है। जब आप हीलिंग अपनी खुद करते हो तो आप जान जाते हो आपको कौन सी चीज़ ट्रिगर करी, उसको आप मेडिटेशन में हील करते हो। तो कोई चीज़ ऐसे तो ना कि पढ़ाई अपने आप से कर लो तो अच्छी बात है, कोई टीचर पढ़ाएगा तो मार मार के पढ़ाएगा, तो वही एनर्जी होती है कि यहाँ पर मतलब इस तरीके से हीलिंग होती है। तो ट्रांसफॉर्मेशन डियर, स्पिरिचुअल ट्रांसफॉर्मेशन इसी तरीके से होता है। और ये से, सेम प्रोसेस है, जितने भी लोग अवेकनिंग के प्रोसेस में, असेंशन में हैं, वो सेम तरीके से जा रहे हैं, ठीक है। तो इसमें जब मैंने कहा कि यूनिवर्स आपके लिए कर रहा है तो आप अपना काम करते जाइए। फिर भी कुछ लोग नहीं समझते हैं, मैम क्या हो रहा है, कब आ रहा है कॉल, ठीक है, कितने दिन में आ रहा है, वो बिल्कुल वहीं अटके, पूरी एनर्जी सामने वाले को देनी है उनको अपनी, अभी भी उन्हें अपनी एनर्जी सेव नहीं करनी है। यूनिवर्स एग्जैक्टली मिरर कर रहा है आपको, ठीक है। वो इग्नोर करवाता है आपको उसी इंसान के साथ जिसको आप चाहते हो कि ये मुझे इग्नोर ना करे। यूनिवर्स बार बार उसी से चोट दिलाएगा आपको, ठीक है, जब तक आप मान नहीं जाते। ये भी सुन लीजिए, ओके। यहाँ पर पेंटिकल्स की एनर्जी है, ठीक है, ओके। किसी किसी इंसान की, किसी के पार्टनर की यहाँ पर ऐसी थिंकिंग रही है पास्ट में कि पैसा बहुत खुशी देता है, ठीक है, पैसा बहुत खुशी देता है, ठीक है। ये, ये तो चीज़ें आने के बाद आपको पता चलता है कि क्या आपको सबसे ज़्यादा खुशी दे रहा है। जैसे यहाँ पर इस पर्सन की एनर्जी है कि पैसा बहुत खुशी देता है, आजकल पैसा है तो सब कुछ है, ठीक है। सो ये चीज़ भी इस पर्सन ने आई थिंक करके देख ली और शायद ये पर्सन ना खुश रहे हैं, या फिर आ, हम ये कह सकते हैं कि वो खुशी नहीं मिल रही है, ठीक है, उस तरीके की भी एनर्जी हो सकती है। मतलब वो काम भी इस पर्सन ने करके देख लिया, ठीक है, एक पैसा, काफ़ी पैसा कमा के देख लिया, काफ़ी अच्छा बिजनेस बना कर देख लिया, अच्छी जॉब करके भी देख लिया, जो भी है, जिसका भी पर्सन जो भी करता है, पर वो चीज़ भी एग्जैक्टली खुशी नहीं देख रही, खुशी नहीं दे रही है। तो अंत में सवाल वही है कि आखिर मुझे चाहिए क्या है, मेरी खुशी किस में है, ठीक है। सो यहाँ पर इंसान का ईगो ब्रेक हो जाता है पूरी तरीके से, इसका कहते हैं हम ईगो शैटर होना। मैम ये सबके साथ तो नहीं होता, कुछ ही लोग के साथ क्यों हो रहा है? क्योंकि कुछ ही लोग हैं जो फर्स्ट बैच में सेलेक्ट हुए हैं असेंशन के प्रोसेस में, इसलिए उनके साथ हो रहा है, ठीक है।
आप असेंशन की जर्नी में हो, यूनिवर्स ने आपको खुद चुना है, आपने अपने आप को खुद चुना है, अपनी सोल, अपनी, अ, सोल ग्रोथ के लिए, सोल एक्सपेंशन के लिए आपने खुद अपने आप को चुना है, इस वजह से आपके साथ हो रहा है। ओके, आपके कर्मा क्लीन है और आप और क्लीन करके आगे बढ़ सकते हो, फाइव डी में शिफ्ट हो सकते हो, न्यू अर्थ की ट्रांसफॉर्मेशन में मदद कर सकते हो, इसलिए यूनिवर्स ने आपको चुना है, ठीक है। और कोई सवाल तो कमेंट सेक्शन में लिखिएगा। यहाँ पर आपके पर्सन आपसे ये भी कहने की कोशिश कर रहे हैं कि ये उस टाइम को बहुत ज़्यादा याद करते हैं जब, अ, ज़रा सी भी इस पर्सन की लाइफ में कुछ भी मतलब चीज़ें हो गई थी या फिर कुछ भी चीज़ें हो जा रही थी, तो इस पर्सन का बड़ा आसान था आपकी तरफ आना, आपसे बातें करना, आपको you know, अ, आपके साथ you know सुकून भरे पल बिताना या फिर सुकून में रहना, तो बड़ा आसान था इस पर्सन। ये पर्सन कह रहे हैं वो सारी चीज़ें मेरे लिए बड़ी कठिन हो गई हैं, ठीक है, क्योंकि शायद ये पर्सन आपका सामना नहीं कर पाते, आपको फेस नहीं कर पाते, या फिर इस पर्सन को ये लगता है किस मुँह से जाऊँ मैं, ठीक है, ये भी यहाँ पर चल रहा है। ये पर्सन आपको फेस नहीं कर पाते, ये पर्सन आपका सामना नहीं कर पाते, ऐसा बोलने की कोशिश कर रहे हैं। मतलब अगर इस पर्सन के पास है भी तो मतलब बहुत डर डर के ये पर्सन आपसे बातचीत करने आते हैं। कल भी मैंने ऐसे रीडिंग में लिख-, मतलब एक मैसेज दिया था आपको कि आपका पर्सन बात करने में डरता है। उस डर का कारण ये नहीं है कि उसे कोई रिजेक्शन मिलेगा या क्या, उसे फेस करने में डर लगता है क्योंकि उससे गलती हुई है और उसको ऐसा लगता है कि ऐसी गलती माफ़ी के लायक नहीं है, क्योंकि जब इंसान अपने आप को जगह पर रख कर देख रहा है तो उसको लग रहा है कि मैं भी कैसे माफ़ कर सकता था। तो, अ, कहीं ना कहीं उस पर्सन को आपको फेस करने में थोड़ा डर लगता है, ठीक है, उसको डर लगता है आपको फेस करने में, आप कैसे, आपका सामना कैसे करें। और ये उनके लिए स्ट्रॉन्ग मैसेज है जो वास्तव में ट्रांसफॉर्मेशन से गए हैं और काफ़ी उन्होंने अपने आप में बदलाव किया, उसको स्पेशली आपका पर्सन, अ, you know face करने में डरता है। और जो आज भी सेम एनर्जी में है उनसे तो उनका पार्टनर आज भी रन ही कर रहा होगा, तो ये मुझे यहाँ पर नज़र आ रहा है, ठीक है। चलिए देखते हैं कार्ड्स आप लोग के लिए क्या बताते हैं। प्लीज़ गाइड कीजिए एंजल्स, जो भी मेरे व्यूअर्स उनके पार्टनर्स की करंट एनर्जीज मेरे व्यूअर्स को लेकर क्या है।
गाइस किसी की मैरिड लाइफ में ना बहुत ज़्यादा फैमिली लाइफ बोल लो या मैरिड लाइफ बोल लो, क्योंकि यहाँ ten of cups and four of wands है। किसी की मैरिड लाइफ में और किसी के फैमिली लाइफ में बड़ा ही you know बवाल चल रहा है इस वक्त में। देखिए ऐसे ले सकते हैं कि आ, जो भी डिवाइनली गाइडेड कनेक्शन में है और उनके पर्सन किसी और सिचुएशन में फंसने गए थे, ठीक है, तो उनकी लाइफ में उनके कनेक्शन में बड़ा तूफान चल रहा है इस वक्त में। और जिनकी लाइफ में उनके पेरेंट्स नहीं मान रहे थे, ठीक है, तो उनके पेरेंट्स के साथ उनकी लाइफ में, फैमिली लाइफ में बड़ा मतलब you know युद्ध टाइप चल रहा है। हम ये कह सकते हैं फाइव ऑफ शॉर्ट्स, लड़ाई झगड़े हो रहे हैं, ठीक है। और ये लड़ाई झगड़े भाई ना हम करा रहे हैं ना आप करा रहे हैं, लड़ाई झगड़े आ, हो रहे हैं क्योंकि सबके लेसन्स हैं, ठीक है। प्रकृति के विरुद्ध जाके काम करोगे वो अपना you know क्या कहते हैं उसे, वो अपना काम फिर अपने हिसाब से करती है। इसलिए यूनिवर्स आपसे कहते हैं कि सरेंडर कर दो और अपनी चलाने की कोशिश मत करो। लेकिन परमात्मा के आगे, ईश्वर, ईश्वर के आगे भी इंसान कहता है कि नहीं आप क्या जानो, मुझे बताया कि मेरे लिए क्या सही है। तो परमात्मा कहते हैं तू अपनी करके देख ले, एक बार करके देख ले अपनी, ठीक है। तो यहाँ पर वही एनर्जी है कि एक बार की है किसी ने, ठीक है। यहाँ पर five of swords and four of wands and ten of cups, ये तीनों कार्ड दिखा रहे हैं कि फैमिली में झगड़े हो रहे हैं या फिर किसी की मैरिड लाइफ में बहुत स्ट्रॉन्ग तांडव हो रहा है, ठीक है। और यहाँ पर कार्ड आ रहा है four of cups with tower movement, ठीक है। टावर मतलब क्या है, यहाँ पर ऐसा नज़र आता है कि जैसे फॉर एग्जांपल पास्ट में आपके पर्सन को आपने बहुत ऑफर किया, बहुत कहा कि भाई आ, ये कनेक्शन चलाना है या कनेक्शन में रहना है, ठीक है, तो उस पर्सन ने आपको रिजेक्ट कर दिया। तो ये रिजेक्शन ऐसा होता है गाइस, मैं बहुत अच्छे तरीके से बताती हूँ, ये स्पेशली उनके लिए मैसेज है जो डिवाइनली गाइडेड हैं, ठीक है, उनके लिए स्ट्रॉन्ग मैसेज मैं बताती हूँ। जो भी लोग डिवाइनली गाइडेड होते हैं, डिवाइनली गाइडेड मतलब जो वास्तव में डिवाइनली गाइडेड कनेक्शन में है या स्पिरिचुअल कनेक्शन में, देखिए सोचते तो सब है कि वो स्पिरिचुअल कनेक्शन में है, लेकिन सब नहीं है, ठीक है, सब बिल्कुल नहीं है, ठीक है। कुछ लोग सिर्फ और सिर्फ एडिक्शन में है, कुछ लोग बहुत ज़्यादा अटैचमेंट में है और वो कनेक्शन को इसका नाम देना चाहते हैं, जबकि जो स्पिरिचुअल कनेक्शन में होंगे ना उनके अंदर बहुत मैच्योरिटी होगी। तो यहाँ पर जो मैसेज निकल कर आ रहा है वो कुछ ऐसा निकल कर आ रहा है जैसे जब कनेक्शन में आप गाइडेड हैं तो प्रकृति आपके लिए कोई पार्टनर निर्धारित करती है। जैसे हम कहते हैं कि प्रकृति ही द्वारा वो इंसान आपके लिए बनाया गया, जैसे हम कहते हैं कि शिव के लिए शक्ति, शक्ति के लिए शिव, ठीक है, ऐसे ही हर इंसान का एक परफेक्ट मैच, ठीक है, तो जो प्रकृति द्वारा डिसाइडेड होता है, ठीक है। अब ऐसे इंसान को आपकी लाइफ में भेजा गया था और वो आपके लिए डेस्टाइंड भी था, ठीक है, डेस्टाइंड भी था, लेकिन आपने क्या किया, आपने उस इंसान को रिजेक्ट किया और किसी और की तरफ आप आगे बढ़े, ठीक है। उनके लिए ये स्ट्रॉन्ग मैसेज है, ठीक है। तो वहाँ पर क्या किया आपने, यूनिवर्स के गिफ्ट को फेंक दिया, ठीक है। तो यहाँ पर यूनिवर्स फिर टावर मोमेंट्स जब आते हैं ना इंसान की लाइफ में, तो यूनिवर्स दिखाने की कोशिश करते हैं कि आपने हमारे दिए हुए गिफ्ट को आ, इग्नोर करने की कोशिश की है, ठीक है, या फिर उसको बेइज्जत करने की कोशिश की है या उसको डिसरिस्पेक्ट करने की कोशिश की है। अगर आप भी अपने डिवाइन काउंटर पार्ट को डिसरिस्पेक्ट करते हैं तो आप ये देखिएगा कि यूनिवर्स आपको भी बहुत गंदा ट्रिगर देता है। अगर आप किसी डिवाइन काउंटर पार्ट के साथ डील कर रहे हैं और अगर आप उसे अगर आप उसे डिसरिस्पेक्ट करते हैं, उसकी बेइज्जती करते हैं, उसको बुला बुरा भला कहते हैं, तो यूनिवर्स आपको भी ट्रिगर देता है। ऐसा नहीं कि आप आपको वो छोड़ देते हैं यूनिवर्स, ठीक है, उनके लिए सारे बच्चे बराबर हैं। जो जैसा एक्शन लेता है यूनिवर्स उसके साथ वैसा ही बिहेव करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर उन लोगों के लिए ये स्ट्रॉन्ग मैसेज है कि अगर आपके पर्सन ने आपको रिजेक्ट करके इस तरह की चीज़ें की हैं तो यहाँ पर कुछ लड़ाई झगड़े का सीन बैठ रहा है, ठीक है। और यहाँ पर आपके जो पर्सन है वो इंट्यूशंस को बिल्कुल भी फॉलो नहीं कर पा रहे हैं, ठीक है। इस मैंने अभी आपको रीडिंग में बताया था कि हो सकता है किसी के पर्सन ने उसकी आपकी जगह किसी और को देने की भी कोशिश करके देख ली है और कहीं ना कहीं उनकी निराशा हाथ लगी है, यानी वो आपको रिप्लेस नहीं कर पाए हैं। जो मैंने आपको मैसेज Candlewax में दिया था वो बिल्कुल सही मैसेज मैसेज यहाँ पर भी निकल कर आ रहा है कि अ, अगर आप किसी गाइडेड जर्नी का पार्ट है तो पूरी पॉसिबिलिटी है कि आप अपने पार्टनर की जगह किसी और को इतनी आसानी से नहीं दे सकते हैं, ठीक है। तो ये चीज़ें मुझे यहाँ पर नज़र आ रही है। बट स्पिरिचुअल जर्नी जो कनेक्शन है, वो स्पिरिचुअल जर्नी जो है, स्पिरिचुअल कनेक्शन जो है, वो सबसे पहले जो आपको मिला है वो मिला है आपकी हीलिंग के लिए। आप ये समझ लीजिए यूनिवर्स का इसमें सबसे बाद में you know जो यूनियन यूनियन और जो आप थ्री डी में चाहते हो चीज़ें वो बाद में आती हैं। सबसे पहले आता है आपका हीलिंग। अगर आप हीलिंग कर सकते हैं तो आप इस इंसान के साथ रह सकते हैं। अदरवाइज मिरर पार्ट्स जो होते हैं, डिवाइन काउंटर पार्ट जो होते हैं, वो एक दूसरे को इतना मिरर करते हैं कि अगर आप दोनों के अंदर बहुत सारे वुंड्स हैं, बहुत सारे शेडोज़ हैं, तो आपका रहना मुश्किल हो जाएगा एक साथ, ठीक है। तो अगर ये जर्नी बहुत अच्छी है, यानी कि बहुत अच्छा अगर आपको मिलना है तो उसके लिए आपको बहुत अच्छी हीलिंग भी करनी पड़ती है, ठीक है। <clears throat> अब उन पर आ जाते हैं जो किसी ऐसी जर्नी में नहीं है लेकिन अपने आप को ऐसी किसी जर्नी में मानते हैं। उनके लिए भी मैंने एक बहुत अच्छी चीज़ तरीके से चीज़ बताई हुई है कि आप भी अपनी हीलिंग करिए, ठीक है। हीलिंग करके अपने इंट्यूशंस को इतना स्ट्रॉन्ग करिए कि आपके डिसीजंस खुद आपको समझ में आने लगे। क्योंकि उनके लिए मैं सौ प्रतिशत एक चीज़ बोलती हूँ कि जो लोग भी वास्तव में किसी जर्नी में आ, मतलब किसी स्पिरिचुअल जर्नी में है लेकिन किसी पार्टनर के साथ, डिवाइन काउंटर पार्ट के साथ डील नहीं कर रहे थे, वो जैसे ही अपनी हीलिंग करेंगे उनके अंदर इतना डिटैचमेंट आ जाएगा कि वो खुद ही अपने पर्सन के साथ ऐसे हो जाएंगे कि कोई you know ऐसी उनके साथ उनको फीलिंग ही महसूस नहीं होगी कि अरे ये इंसान कभी मेरे साथ पास्ट में भी रहा है या मुझे कभी इससे प्यार भी था, ठीक है। जो स्ट्रॉन्ग हीलिंग है अगर आपने कर ली तो आप इतने डिटैचमेंट में चले जाएंगे, तब आप स्ट्रॉन्ग तरीके से मूव ऑन कर पाएंगे, राइट पार्टनर आपकी लाइफ में आ पाएगा, ठीक है। तो आप कुछ भी करें, ठीक है, लेकिन यहाँ पर यूनिवर्स जिस तरीके से काम करेंगे वो है पहला काम आपकी हीलिंग, ठीक है। और आपके पर्सन की भी हीलिंग स्टार्ट हो गई है, उनकी लर्निंग यहाँ पर स्टार्ट हो गई है। स्टार्ट तो वैसे भी मतलब लर्निंग तो आपकी बचपन से ही चल रही होगी आपकी और आपके पर्सन की, लेकिन कुछ चीज़ों में इंसान अकड़ता है, स्पेशली जब उसे बात मैरिज की आती है तो वो हर चीज़ को अपने दिमाग से करने की कोशिश करता है, हर चीज़ में वो देखने की कोशिश करता है कि ऐसी चीज़, ऐसी चीज़ है, ऐसी चीज़ है, ऐसी चीज़ है, तो फिर मेरी लाइफ बढ़िया कटेगी। वो एक चीज़ को कंसीडर करना भूल जाता है जिसे हम कहते हैं कर्मा, ठीक है।
जैसे मैरिज होती है तो मैरिज में देख लिया कि लड़की बड़ी खूबसूरत है, एजु वेल एजुकेटेड है, अच्छी फैमिली से है, लड़का वेल एजुकेटेड है, अच्छी फैमिली से अच्छा दिखता है, बैकग्राउंड अच्छा है, सब कुछ बहुत अच्छा है, लाइफ अच्छी कटेगी। यहाँ पर आपने सब कुछ फिजिकल वर्ल्ड की चीज़ें देख ली, जैसे हम कहते हैं मैट्रिक्स, माया। आप ये चीज़ देखना भूल गए कि एक और चीज़ जो है इन सबसे ऊपर वो है कर्मा, ठीक है, और जो किसी को नहीं बख्शता है, ठीक है। तो जब आप किसी मैरिज में जा रहे हैं तो आप पहले ये सुनिश्चित करें कि आपने ये देख लिया कि आप कहीं सही और गलत के बीच में गलत का चुनाव तो नहीं कर रहे, या फिर आपको एक बार दोबारा सोचने की ज़रूरत तो नहीं है। तो इस तरीके का मैसेज यहाँ पर निकल कर आया जिस पर इंसान जाता ही नहीं है, जिसको इंसान कंसिडर करता ही नहीं है फिजिकल वर्ल्ड में, ठीक है। और वैसे लोगों को तो ठीक उतना ज़्यादा पनिशमेंट नहीं मिलता, लेकिन जो स्पिरिचुअल होते हैं, जो परमात्मा के ज़्यादा नज़दीक होते हैं, उनका कर्मा रिलीज़ कराने के लिए उन पर जल, जल्दी से मुसीबत आ जाती है और इंसान कहता है कि मैं ईश्वर का भक्त होकर भी सबसे ज़्यादा दुखी हूँ। उसका कारण ये होता है कि जो ईश्वर के जितने ज़्यादा करीब होता है वो उतने ही ज़्यादा कर्मा को रिलीज़ करके जाता है अपनी लाइफ टाइम में, अपने जन्म में, ठीक है। जिस वजह से आपने अक्सर लोगों को देखते हुए, बोलते हुए सुना होगा कि भक्त ज़्यादा दुखी होता है। दुखी नहीं होता, वो परम आनंद में होता है, उसके कर्मा कट रहे होते हैं जल्दी जल्दी, ठीक है। वो देखने देखने का नज़रिया है, इंसान बड़ा खुश रहता है ईश्वर के साथ। जितने लोग हील हो चुके हैं उनसे पूछिए, कमेंट सेक्शन में खुद से लिखते हैं, बड़ा मज़ा आता है मैम यूनिवर्स के साथ। यूनिवर्स बड़ी खुश, बहुत खुश रखते हैं। जब आप उनसे प्यार करते हो ना, वो आपको बहुत खुश रखते हैं। ये चीज़ें बहुत अच्छे से नज़र आ रही हैं। आपको अगर इस तरीके का महसूस हुआ है कि यूनिवर्स मुझे खुश रखता है तो मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा और इस रीडिंग को डेफिनेटली क्लेम कीजिएगा और अपने पर्सन की हरकतों से सीखते जाइएगा। उसकी रीडिंग तो आप देखते हो, लेकिन आपको ये सारी चीज़ें अपने ऊपर भी अप्लाई करने की ज़रूरत है अगर कहीं पर आपको लगता है कि मेरे अंदर भी ये चीज़ है, ठीक है। चलिए आपके पर्सन के मैसेज लेते हैं अब हम। Right now I am in third party situation but I still love you. I am in love with every moment I spend with you, ठीक है। ऐसे ये पर्सन कह रहे हैं कि आ, हर क्षण को ये पर्सन याद करते हैं जिसमें ये आपके साथ रहे हैं। आ, दिल इबादत कर रहा है, धड़कने मेरी सुन, एक अनजान बनकर आए थे और अब जान हो हमारी, ठीक है। यहाँ पर एरीज वालों के लिए ये मैसेज है। आपके पर्सन के कर्ली हेयर्स हो सकते हैं, कर्ली या वेवी हेयर्स हो सकते हैं, या फिर आपके हो सकते हैं। यहाँ पर आपके पर्सन के लिए पर्सन से रिलेट कर सकता है थ्री नंबर, फोर नंबर, ठीक है।
Six number, आपके पर्सन के हाथ पे टैटू हो सकता है गाइस, ठीक है। और इलेवन इलेवन आप लोगों को बहुत दिख सकता है, इलेवन इलेवन रीयूनियन होगा, ठीक है। तो आपके पर्सन को भी शायद पता है कि रीयूनियन होगा इस कनेक्शन में। डियर ये निकल कर आ रहा है। आई होप आपको रीडिंग पसंद आई। रीडिंग पसंद आई तो guys please like this video और subscribe my channel. Thank you guys.